नमस्कार दोस्तो एक बार फिर से सुवगे तहाँ आपको अपने चैनल का टेक्समेंटर्स में जिसमें आपको देते हैं गार्णी से रिटेड सारी नौलेज हिंदी में आज को जो हमारे टॉपिक है बहुत ही ज़रूरी है आज का जो हमारे टॉपिक है वह है टार से लिट इसमें मैं आपको पांच टिप्स बताऊंगा जो टार की लाइफ को इंक्रीज कर देगा जैसे आप जानते हैं कि अगर आप नॉर्मली रखेंगे तो 30 से 40 किलोमेटर चलता है आपकी जो गाड़ी होती है उससे और जो आपकी जमीन होती है जो फर्स होता है सर्फेस होता है उसको जो टच करता है वो टार होता है जो आपका रिम होता है इसको आप देख रहे हो जो यह वाइट वाला है यह टार का वील होता है इसके ऊपर यह रवड का पार्ट देख जो एक नॉम से उसके इसकी डैप्ट एचेंज करने की 1.6 mm होती है जब टायर की देफ 1.6 mm हो जाए तो उस टायर की लाइफ खतम हो गई उस टायर को रिप्लेस कर देना चाहिए कि इससे ज्यादा चलने में आपकी गाड़ी को और आपको नुकसान है क्योंकि ऐसे चलता कभी भी फट सकता है य αλλά कभी भी पंचर को सकता है तो पहला टिप से पहली जो बात है वो है टार प्रेसर से लिए गाड़ी में टार प्रेसर हमेशा जो गाड़ी में रिकमेंडिट किया जाता है उतना ही होना चाहिए किसी में 33 किसी में 29 PSI दिया जाता है तो जितना भी टार का दिया जाए उतना उसमें होना चाहिए क्योंकि अगर टार में हवा से बैंड हो जाएंगे जिस वज़े से टायर भी खराब होगा और आपका रिम भी खराब होगा तो ध्यान रखिए टायर प्रेशर हमेसा परफेक्ट होना चाहिए दूसरा जो पॉइंट है वो है टायर रोटेशन बहुत जरूरी है जैसे कि आप जानते हैं कि जो हमारा इंज रेगूलर कराते रहेंगे 2000-3000 या हर सर्विस पर बाधार ने पढ़ेंगे तो आप रोटेशन नहीं नहीं कराने पड़ेंगे कि अगे वाले जल्दी खराब हो जाएंगे तो आपको आगे वाले रिन रावार हो जिनक राने पड़ेंगे और जू टायर रुटेशन का बैस् लेफट वाला रेर-साव्ध मिलिफ्ट में चल जाएगा इस्टिपने वालार रेर राइट में और रेर राइट वाला टे मए उसका कोई यूजञी हो तो उस तर अभिई विल शत्यूत्ता वहाओ कोशिजिए एक्षायर रोटेशिन हो थर्ड जो पॉइंट है वो है wheel balancing से लिखे wheel balancing जरूरी इसलिए है कि आप गाड़ी चलाते हैं गाड़ी गड़ों में जाती है गाड़ी में कुछ पत्थर लग जाते हैं जो gaps होता है यह जो thread बने होते हैं ніनने जब पत्थर गोज जाते हैं तो हाई स्पीड पे कभी भी टायर बब्लिंग करने लग जाते हैं आपको ऐसा लग रहा है कि चलते हैं या आपका स्टेरिंग रहा है बेक में कोई दवाने में कोई थोड़ी सी दिक्कात आ रही है तो उससे बचने के लिए आपको बैलेंसिंग कराते रहना चाहिए क्योंकि कि मालेजिए एक तरफ होगर वेट जादा हो जाएगा तो टैर उस तरफ से हलका सा मुड़ जाएगा और वहां से ज्यादा वेर आउट होने लग जाएगा बैलेंसिंग में क्या होता है जो आपके थ्रेट्स होते हैं इसमें जो भी पत्तर लगे होते हैं उसको निकालने के फोर्थ पॉइंटैप का वह वील अलाइमंट से लेकर हैं इसलिए जरूरी है कि मालीजी आप घाड़ी चला रहे है आप घाड़ी चलाती हैं करहां चुड़कर लग रहा है तो यवकol ड़ने लेफट जा रही है नहीं थीक इसलिए आपको alignment कराती रहनी चाहिए क्योंकि tire अंदर से wear out होने की वज़े से अंदर की तरब खराब हो गया बट बहार बिल्कुल सही है फिर भी आपको उसे replace कराना पड़ेगा तो अगर आप जो tire rotation है वील बैलेंसिंग और alignment अगर कराते रहें तो उस tire को खराब होने में ज्यादा टाइम लगेगा क्योंकि वह balance भी है और उसके alignment भी okay तो वह wear out नहीं होगा जल्दी से इसलिए वील अलाइमेंट भी proper कराते रहें जब भी गाड़ी सर्विस पर जाए और लास जो पॉइंट है वह ब्रेकिंग और हार्ड एक्सलिक्शन जैसे कि आपने देखा होगा कुछ लोग बहुत हार्ड ब्रेक लेते हैं मतलब गाड़ी काफी स्पीड में जा रही है एक तो आपके गाड़ी के जो लाइफ है उसको बचाने के लिए आप ये पांच चीजें जरू करें तो ऐसे ही गाड़ी से रिलेटीड और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे जिससे हम ऐसे ही अच्छे चीज़ आपको पताते रहे हैं तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू सो मज़ पताते हैं